पार आज हमको हम आप लोगों को स्वागत कर रहे हैं कि में इलेक्ट्र अमेरिक इफेक्ट के बारे में कल हम लोगों ने चार्चा किया था चलिए तो सुरू करते हैं हम लोग सुरू करें इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के बारे में बहुत आजिकर करना इसको इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के बारे में अगर आपसे कोई पुछे तो का काम लोग इसके बारे में बता सकते हैं ठीक हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट या परभाव आप इसको चाहें तो इंग्रिस में भी लेख सकते हैं इफेक्ट इसमें कुछ क्वालिटिया होती है कि यह जो प्रभाव होता है और अस्थाई होता है कल साहिद आप लिखे भी थे इसमें जब डबल बांड होते हैं तब यह किरिया होती है जब दिवी बंद होता है तब ही यह परभाव देखनें को मिलता है तब ही यह परभाव देखनें को मिलता है सब को याद होना चलिए बालक उसमें तृष बंद इस शो कारवन प्रवन है तो कहले नहीं और उसको दिखाई देना चाहिए और इसमें आक्रमणकारी जो अभिकर्मक है उसे उपस्तित होना चाहिए आक्रमकारी जो अभिकर्मक है उसे उपस्तित होना चाहिए आपके सामने कुछ example में paste करना चाहता हूं अगर आपको आपकी अन्मती है अगर हो तो आपके खिदमत में उसको लाना चाहता हूं कुछ example को खिदमत में CS2, CC2 है इसके ओपर किसी आकर्मकारी reactant अभी कर्मक अंग्रे जीमें reactant करते है उसने इस पर attack किया अक्रमकारी रियक्टेंट कर सकते हैं अक्रमकारी अभी कर्मक बहुत ध्यान साब समझेंगे बहुत ध्यान से अट्यान से अट्यान करेगा बाई यह किरिया तभी होगे नहीं जब उसमें बंड पाए जाएगा ठीक है जब उसमें बंड उपस्तित होगा तभी यह किरिया होत कि आपके सामने योगी को पस्तित है इसका नाम एथीन होगा तो यह बॉंड तूटेगा अगर बॉंड तूट करके इस कार्बन के तरफ आता है इस नाम एऽ, दोग्वों को सेम निंगलेक्व में जासकता है तो जब अगर इसके तरफ आएगा तो आपके यादो कहा कि जो इलेक्टान ग्रहन करता हे उसके उपर माइनस का चार्ज आता है और जो इलेक्टान को दे देता है उसके उपर प्लस का देखो एक bond टूट गया है बाबू दो इलेक्टान मिले थे तब ये bond बना था जो इसको ग्रहण किया तो इसके उपर माइनस का चार्ज अभी कर्मेक उसने इसके ओपर आकर्मन किया, आकर्मन करने के बाद जो बांड होता है, वो तूट गया, इस तरीके से होगी क्मिला, दूसरा बात भी होगी आपकी, CS2, डबल बान, CS2, फिर इसमें कोई आकर्मन कारी जो अभी कर्मेक समझ रहे हैं नो, रियक्टेंट इसको क इसके ओपर होगा माइनस के चार्ज, सिंगल बांड, CS2, इसको उपर होगा पलस के चार्ज, बूल समझ माया है का आपको, कुछ बजा रहा है, यह ता हम समझ माना चाहिए बालक, तीसरा देखेंगे, मान लेजिए, कि अब आपके पास कोई, यह होगी क्या सी, सिंगल बां इसके साथ कुछ भी हो सकता है, इसके साथ आपके CS3 भी हो सकता है, इसके साथ CS3, अगर मान लो, इसके साथ CS3 होता, CS3 होता, C होता, फिर CS3 होता, अब डबल बांड होता है, तो कौन सा योगिक हो गाई, की टोन का होगा, माना अगर सही से लिखेंगे, तो CS3, C डबल आपकर मकारी अभी करमक रख दें तो बताओ बॉंड किसके तरफ जाएगा आक्सीजन के तरफ जाएगा क्यों वीडित वगता है इसके यादिक हो यह बाभी जब समाने तो किदर भी आपको दोने तरफ दिखाए गया है लेकिन कारबन हो आक्सीजन हो तो आपकी विडित तब आक्सिजन तब नाइट्रोजन तो यह जो इलेक्टान देख रहे हैं अटाइक कर देगा इस पर इलेक्टान जो होगा उसको कौन गराण कर लेगा आक्सिजन तो जो आपके पास प्राप्त होगा डियक्टेंज सी सिंगल बांड इसके उपर पलस का चार्ज आ जागा है इसने दान्त कर दिया वह न लिया तो इसके उपर माइनस का चार्ज होता है ठीक है चलो कोई दिकत आपको हो रहे है का अगर मैं इसी तरीके से कहूँ इसी तरीके से मैं कहूं आपसे चार नमर बातों को कि मालेजिए आपके पास सी है डबल बांड डबल बांड यह भी कई र्तिविद्रोमेरिक फेक्ट का रहा है तो का बनेगा निकालन तो का बनेगा तो कभी बंड को जिंदगी में काम करना लगे कभी बिक रबंड की जो बॉंड ओती है नो चार से अधिक नहीं होना चाहिए ठीक है चारी एलेक्टान इसके पास तादे तूटेगा तो कार्बन एक डबल बांड होगा और नाइट हो जाने के लिए थे माइनस आए इसको पर क्राओगा प्लस बास समझे की नहीं समझे बास समझे की नहीं समझे बताओ एक और आपको बता रहे हैं एक और आपको बता रहे हैं आजा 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 शिक्स नमबर फाइब नमबर आपके पास है CS3 CS3 CS8 और फिर आपका कार रहा है CS2 इसके उपर भी आप इलेक्ट्रोमेरिक जो अकरम कारी अभी करने अटेक कराएंगे तो इलेक्ट्रान इधर नहीं जाएगा अब इसको दिक्कत होगा है क्योंकि डबल कर बने अब ये इसके तरफ जाएगा तो काब बने का मालूम है CS3 CS8 के उपर एक प्लस डबल एक सिंगल हो जाएगा CS2 के उपर माइनस एक माइनस का जाएगा माइनस हो जाएगा बताओ सब लोग का आपको समझ माया क्या कोई आपका प्राबलम नहीं होना चाहिए बास समझे की नहीं समझे तो मैं चाहता हूँ कि आप इसको समझ गए होंगे तो लिख सकते हैं ठीक है कोई तिक्कत है बताओ चलिए नोट करिए इसको जल्दी से नोट कर लीजे चल लगया तो अब इलेक्ट्रोमेरिक एफेक्ट बावो दूपरकार को होता है प्लस E एफेक्ट माइनस E एफेक्ट धनातमा इलेक्ट ठीक देखो यदि इलेक्ट्रान E को कार्बन से जुड़ता है उसी से प्लस E को पर प्लस जुड़ जाता है तो इसे प्लस E प्रभाव काता है प्लस E प्रभाव काता है प्लस E प्रभाव काता है तो समझ लेते तब आप लिखते हैं समझे हो नहीं समझ माइनस रुकिया इपले से सही नहीं हो रहा है एक्जांपल दिखे मानले जी एदम ध्यान से देखना है एदम ध्यान से आपके पास मानले जीं CS 3 है CS है double 1 CS 2 है और आपड़े हैं कौन यादे नहीं ध्यानातमा की लेक्टरों तो इपाजिटीव इस पर अटाइक करेगा तो रूल का होता बाभू है जब अटाइक ये तो इसको इसको इलेक्टान देगा नू ये कार्बन इसको खीच लेगा ओठान का अटाइक ये तो खीचेने के बाद का होगा बहुत प्यारा सा टापिक आपका है तो का होगा इसमें इस пробu ऑठआझ 3 इस 1950 ये ंच को अपर अटेवा जाएक पाजेटीव ऑठषीड को अटेव होगा इछीर को उपर एका पाजेटीव सब्सक्राइब एक पाजीटिब वे इसके इथर एक पाजीटिव है इसको हमारे पसका है है देख़ीर है की जब इसको सीखलेना च्वाइब अब नना चाहिए और अपना भी जब देखांगे जब दो कार्बन है तो इलक्टान उस कार्ब के तरब जाएगा जिधर एक कार्बन उपस्तित तो यह कि दो आपका धना तुमills होगा और इसका रूल का घाता है कि कि सके तरफ जाएगा जो माइनस मैंनम करने क्मा जाओं जिस कार्बन से जुड़ता है देखो इलेक्टान इग्व में और जाके किस कार्बन से जुड़ता है उसी कार्बन से यदि प्लस भी जुड़ जाता है तो इसे इपलस इ प्रभाव काते हैं कुछ सीखे अगर इसको आप सीख लिए नूँ तो दुनिया में कोई भी रियक्षान होगा बाभू एकदाम तुम लोग कर लोगे कोई भी रियक्षान होगा एकदाम अराम से कर लोगे मैं कहो तो आपको खुब बढ़िया तरीके से एक एक आना प्रियास करता है माली जी माली जी सीर्स थेरी आपके पास है और एटिपल बार्न आपके पास स्य हमें ठीखे और किसे ने कहा कि इसकी खिरिया आप स्टुर्य से कर आई है संब्सक्राव जांते हो काहा हो गया इसका नाम बलेंगे यாप एठेन नाइट्राइ नाइट्रें लिदते हैं दो करफन हिर ना भी समय जाएगा अच्छ या जाए गभबी आजाएगाद्न दूत क्रीया करेगा सब्सक्राइब सकते हैं तो सक तो दूर कर Jedha चले वहरे हैं जो पर 2100 अब माइनस और जुंट के गयमघ करेगा जिढ लेगा तो आपके पास क्या प्रश्टित घा टैजब लेगा तो से यहां जिके हैं यह लिके हैँ ते इस दूबर दैम डबलबॉन मृण इसके बतुher you क्योंकि ये ले रहा है तो इसके गता है कि हमेशा प्लस को माइनस महभबत होता है लिख किस के साथ जाएगा माने इसके साथ आएगा तो यह माइनस कफ़तम हो जाएगा यह पलस के साथ कौन जाकर जुड़ेगा CHRIS पर आपके जाकर यह जोड़े KE त्रीक साथ कि यह कॉalalे यूगी बन गया अगर ईश्क को साहीशे लिखें तो वह यत्च आप पिर आपका इनच आप इसमें का कर सकते हैं? लिख सकते हैं। समझ हैं। डबल बांड इयापका रहेगा! बोल कोई दिक्त है? इस तरीके से बना सकते हैं अल्कोल भी है । है मीन भी आपका है। इसा thorough reaction किया जाता है अभी और समझधिए दो पहला आपका का विख लेगार मनिए यह कि इनो मुंको प्लॉस मैनेस के साथ जड़े से चलिए ऐस सीट हो गाई एक इड़ सीटम कराएंगे है कर यह better है इसके को पुलस आएगा माइनस और यह यह तो इससे तरीके से रियक्शन के sind के बारे में अगर हैं आपसे कोई पूछे पाँ बता सकते कोई इसके साथ प्लश या का जूरता है तो इसके साथ प्लस ए इफेक्ट फ़सा लिख लिए तब आपको मैंस एफेक्ट बता रहें समझे वह जी अब जो आटाइकिंग होगा नो मैंस ए करेगा बाद समझे माइनस एफेक्ट के बारे में देखेंगे अब देखो इसमें का होगा नो कि इलेक्ट्रान जाब कोई गर्वन गरहन करता है तो जो इक पर माइनस होगा अब तो माली जी की मैंस एफेक्ट के परवागा आपको दिखाना है तो अब का होगा देखो जाब इलेक्ट्रान जाब इलेक्ट्रान जाब इलेक्ट्रान इग्म जिससे कारवन से जुडता है उस कारवन से इपर माइनस दूर जाता है अर्थात नहीं जुडता है तो इसे माइनस ए परवाव काते हैं माइनस ए परवाव काते हैं क्या आपको समझ माज़ा इस बात को दूर भागेगा न माइनस है तो माइनस माइनस कोई मैचिंगे नहीं करेगा माइनस माइनस कोई मैचिंगे नहीं करेगा माइनस से दूर भागेगा तो आप देखो जड़ा सोच के बताओ मुझे एक उदारन की साबसे में आपको बताने का पूरा-पूरा परियास कर रहा हूं CH3 CH2 प्लस E को पर माइनस E को पर माइनस बता यह सिप्टिंग होगा एलेक्टरान दोनों यह करबन खीचेगा बताओ अब यह किसे साथ जाएका एलेक्ट यह भाप यह घिखा रहाए आघ को जाकर रहा खीचाइगा जबी जुड़े गाती को पर कोई चीन नहीं होना चाहिए दिखी आवेश वराबर है कि नहीं दोनों का है अरे इधार एक माइनस इधार एक माइनस ठीक है ओके आप कुछ उदारन और विशे सुरुप समलो दिखने का पूरा पूरा परियाश करते हैं माली जी किया माली किसी है माली जी का आपके पास है क्या सियस्थिरी फिर सी डावल बांड ओ है फिर इसके साथ सी एस्थिरी है किसी ने अटाइक किया किसी ने का किया अटाइक किया किसी ने किसने अटाइक किया किसने अटाइक किया भाबू माल लो अब नगवाभभ जब माइनस अबाँदाय किए तो सा eerste किखो पहले ही लेकटान यु कमति या करांड करेगा न वकराण करेगा क्योंकि ओकी बिदुतित मक्ता का होती है चलो आचा ठीक बाँ अच्छीन जाके इसके साथ एट जाएगा क्योंकि प्लस वाला होगा तीसरी कम लोका काते हैं कौन इफेक्ट कहेंगे इसको सब्सक्राइब कर लिए कुछ पूछना है का जी सब्सक्राइब तो नोट कर लिए इसको